Hello friends, I Dr. C S Prashant P. Patel welcomes you in my YouTube channel PMP. चलिए बेटा, तो शुरू करते हैं पार्ट थ्री Motivation, जिसके अंदर आज हम टॉपिक देखने वाले हैं difference between theory X and theory Y. अगर आपको पहले दो पार्ट याद हो तो फर्स्ट पार्ट के अंदर हमने Tools of Motivation किया था, सेकेंड पार्ट के अंदर हमने मैकग्रेगर की थियरी पढ़ी थी, theory X and theory Y. उनके हिसाब से एक्स यानी ऐसे लोग जो आलसी होते हैं, जिन्हें काम करना पसंद नहीं होता, कामचोर होते हैं, अपनी जिम्मेदारियों से दूर भागते हैं। और वाई यानी ऐसे लोग जिन्हों काम पसंद होता है, वो जिम्मेदारियां उठाते हैं, वो चाहे कुछ भी हो जाए काम करना बंद नहीं करेंगे, वो हमेशा सेल्फ मोटिवेटेड रहते हैं। ऐसे लोग जो होते हैं बड़े एम्बिशियस वाले होते हैं, जिसे हम कहते हैं theory X kind of people. तो इसी रिलेटेड, वही थियरी के रिलेटेड एक और क्वेश्चन जो है वो जनरली पूछा जाता है, difference between theory X and theory Y. अगर आपने वो थियरी बहुत अच्छे से समझी है, आगे के दोनों पार्ट आपने देखे हैं, तो ये थर्ड पार्ट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इजी होने वाला है। तो चलिए कौन से कौन से डिफरेंस है वो हम समझते हैं, फिर आंसर कैसे लिखना है वो भी हम समझ लेंगे। The difference number one is superior set objective. अगर हम एक्स कैटेगरी की बात करें तो एक्स कैटेगरी वाले कभी खुद से कुछ काम करने वाले नहीं है, वो आलसी है, वो बैठे रहेंगे, वो काम तब करेंगे जब ऊपर वाला उनको बोलेगा तू ये कर, तब जाके वो काम करेंगे। मतलब यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है वो सुपीरियर तय करता है, क्योंकि एक्स वाले तो कुछ वैसे भी नहीं करने वाले, मतलब उनका जो बॉस होगा वो सब कुछ काम फिक्स करेगा, किसको क्या करना है, कितने टाइम में करना है, और फिर एक्स वाले उस हिसाब से काम करेंगे। जबकि वाई कैटेगरी में क्या होता है, जो ऑब्जेक्ट होता है वो दोनों मिलके सेट करते हैं। अब इसको एक एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। समझो कि मैं आपका बॉस हूं, मेरे नीचे सौ लोग काम कर रहे हैं, उसमें से आप भी आ गए, आप भी उसमें से एक हो। अब सौ में से सत्तर जितने लोग कैसे हो गए, एक्स वाले हो गए, मतलब आलसी हो गए। तो उनको मैं ऑर्डर दूंगा आपको क्या करना है, कैसे करना है, और वो लोग उस हिसाब से काम करेंगे। मतलब वो सारे ऑब्जेक्ट मैं फिक्स करूंगा। बचे तीस, समझो कि आप उस तीस में आते हो, आप बहुत अच्छे हो, बहुत अच्छे से काम करते हो, बहुत ही ज़्यादा एम्बिशियस हो। तो ऐसे केस में मैं अकेला ऑब्जेक्ट डिसाइड नहीं करूंगा, हम सब मिलके ऑब्जेक्ट डिसाइड करेंगे। तो यहाँ पे सुपरवाइजर अकेला कभी ऑब्जेक्ट सेट करता नहीं है, यहाँ पे टीम वर्क के साथ ऑब्जेक्ट सेट होते हैं वाई कैटेगरी में। जबकि एक्स कैटेगरी में एक्स कैटेगरी वाले कभी कुछ करने वाले नहीं है, सुपीरियर कोई ऑब्जेक्ट सेट करने पड़ेंगे।
एम्बिशियस, भाई एक्स वाले बहुत आलसी, कामचोर और बहुत कम सपने देखते हैं, उन्हें लाइफ में कुछ करना ही नहीं है। They are less ambitious. While in case of Y they are more ambitious. उनके सपने बहुत बड़े हैं, वो करियर के पाथ को बहुत लंबे समय तक आगे तक देखते हैं कि भाई उनका करियर क्या होगा। They are more ambitious. Like and dislike regard to work. X जो है उनको काम करना बिल्कुल पसंद नहीं आता, वो बहुत ही लेजी काइंड ऑफ पर्सन है। They always dislike the work. While in case of Y they always like the work, they are ready to take responsibility, they would like to do more and more job for the corporate. उनको अपनी कंपनी के लिए काम पे काम करना ही है, तो वो कभी रुकने वाले नहीं है। They like the work. ये भी एक डिफरेंस है। Tools of motivation, अगर हम एक्स कैटेगरी वालों की बात करें तो एक्स कैटेगरी को आप कैसे मोटिवेट कर सकते हो? With the help of negative tool, क्योंकि वो वैसे भी सुनने वाले नहीं है, वो आलसी है। उनको आप डरा धमका के ही मोटिवेट कर सकते हो कि ये कर वरना काम पे से निकाल दूंगा, ये काम कर वरना तेरी सैलरी कट कर दूंगा, ये काम कर वरना तेरे अलाउंसेस बंद कर दूंगा। उनको डरा धमका के ही मोटिवेट किया जा सकता है, अदरवाइज वो कभी काम करने वाले नहीं है। तो उनके लिए कौन से टूल बने हुए हैं? नेगेटिव टूल बने हुए हैं। जबकि वाई कैटेगरी में कौन से टूल है? तो वाई कैटेगरी के लिए आपके पास पॉजिटिव टूल्स है, क्योंकि वो बहुत ही अच्छे लोग हैं, उनको आप क्यों नेगेटिव करोगे? तो दोनों ही देखिए ये डिफरेंस आपको तभी समझ में आएगा जब आप आगे के दोनों पार्ट को अच्छे से समझ के आएोगे। क्लियर? तो आप ये सारे डिफरेंस इजीली समझ पाओगे जल्दी से। तो ये एक डिफरेंस है Tools of Motivation. एक्स के लिए नेगेटिव टूल, वाई के लिए पॉजिटिव टूल यूज किए जाते हैं for the purpose of motivation. Next one is trust. X जो है वो ज़्यादा ट्रस्ट वर्दी नहीं होते, ना उनके ऊपर ट्रस्ट कर सकते हैं ना उनके किसी काम पे ट्रस्ट कर सकते हैं। They are not that much trustworthy employees. जबकि वाई जो है they are more trustworthy as compare to X. अगर एक्स के कंपेयर में देखा जाए तो बहुत ज़्यादा एंथुजियास्टिक और ट्रस्टवर्दी पर्सन होते हैं, क्योंकि वो कॉर्पोरेट के लिए भी बहुत कुछ सोचते हैं, वो खुद काम करते हैं कॉर्पोरेट को अच्छा बनाने के लिए। The next difference is acceptance of responsibility. भाई ये भी है डिफरेंस। अगर एक्स कैटेगरी की बात करें तो, तो दे ऑलवेज अवॉइड रिस्पॉन्सिबिलिटी, उनको कभी जिम्मेदारी लेना पसंद नहीं है, वो काम चोर है, वो हर एक चीज़ से अपना हाथ हटा देंगे, वो तुरंत दूसरे किसी पे अपनी जिम्मेदारी डाल देंगे। They never accept the responsibility, they just shift और transfer the responsibility on others.
जबकि वाई वाले कैसे होते हैं, वो वर्कहोलिक काइंड पर्सन है, दे ऑलवेज एक्सेप्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी। उनमें उनको और ज़्यादा अच्छा लगता है, उनके अंदर और एफिशिएंसी बढ़ जाती है उनकी काम करने की, because they like the work, they are more workaholic, so they ready to accept the responsibility. तो ये भी एक डिफरेंस हो गया। The next one is innovation या इनोवेटिव। एक्स वो आज का काम नहीं कर रहा है तो नया क्या सोचेगा, they are not that much innovative, वो कभी अपने आप को अपग्रेड करते नहीं है, वो आलसी काइंड ऑफ पर्सन है। बट वाई, वाई कैटेगरी के लोग जो होते हैं दे आर मोर इनोवेटिव, क्योंकि वो हमेशा अपने आप को अपग्रेड करते हैं, वो अपने आप को ज़माने के साथ लेके चलते हैं। चेन ऑफ Communication, अब अगर हम एक्स कैटेगरी की बात करें तो एक्स वाले तो बहुत आलसी है, मतलब वो कभी खुद से तो काम करने वाले हैं नहीं, मतलब उनको काम देना पड़ेगा कि तू ये काम कर तो ही वो करेंगे। मतलब यहाँ पे सिंगल वे Communication होता है, बॉस जो है वो ऑर्डर देके जाता है और वो लोग काम खत्म करते हैं, फिर से बॉस आता है ऑर्डर देके जाता है, वो काम करते हैं, वो सामने रिप्लाई नहीं देते, उनको काम खत्म करना है बस। तो यहाँ पे सिंगल वे Communication होता है, जबकि वाई वाले जो है वो डबल वे Communication रखते हैं, मतलब बॉस आएगा उनकी एडवाइस लेगा, फिर वाई वाले अपनी एडवाइस देंगे, फिर काम होगा, क्योंकि वो ज़्यादा एंथुजियास्टिक है काम के लिए। तो वाई में chain of Communication double way होता है, जबकि एक्स में सिंगल वे होता है। तो ये भी एक डिफरेंस है। And last one is control system. अगर एक्स की बात करें तो वो कभी खुद से काम नहीं करेंगे, उनको कोई कंट्रोल करने वाला होना ही चाहिए, अदरवाइज वो कंपनी को बेच के खा जाएँगे, उतने आलसी है। बट वाई, वाई के ऊपर कोई कंट्रोलर नहीं होगा ना, कोई देखने वाला नहीं होगा, फिर भी वो काम करेगा, क्योंकि उसको काम करना अच्छा लगता है। तो this is the basic difference जो आपको डिस्क्रिप्टिव एग्जाम में पूछ सकते हैं। MCQ के लिए भी इंपॉर्टेंट है, MCQ के लिए तो हम वीडियो बनाएँगे ही अलग से, लेकिन अगर आपको ये क्वेश्चन डिस्क्रिप्टिव में पूछते हैं तो ये सात मार्क का डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है, difference between theory X and theory Y. Clear? तो आप डिफरेंस कैसे लिखोगे? मैं ऑलवेज हर एक स्टूडेंट को कहता हूँ कि वो अभी वो जो आप बॉक्स बना के डिफरेंस लिखते हो वो पैटर्न छोड़ दीजिए, वो स्कूल के बच्चों के लिए थोड़ा एक टाइम पे समझ में आता है, बट कॉलेज स्टूडेंट्स के लिए अब वो मेथड काम का नहीं है। अब डिफरेंस आप कैसे लिखो, जैसे कि आपका पॉइंट नंबर वन है एक्सेप्टेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो आप कोई भी बॉक्स मत बनाइए, जैसे आप पॉइंट लिखते हो वैसे ही लिखिए। Point number one acceptance of responsibility, फिर एक छो-, एक लाइन छोड़ के एक पैराग्राफ लिख दीजिए कि in case of theory X they are not ready to accept any kind of responsibility because they always avoid the responsibility, they always pass on the responsibility towards the other.
Because they are lazy, they are less ambitious, less workaholic, they are never trustworthy to the organization, so they always ignore their responsibility. फिर एक लाइन छोड़ के दूसरा पैराग्राफ लिखिए। In case of Y, they always ready to accept responsibility of the organization because they are workaholic and honest towards the organization. वो ज़्यादा ऑनेस्ट होते हैं एज कंपेयर टू एक्स। फिर आप पॉइंट नंबर टू लिखिए, इनोवेशन। फिर सेम वे पहला पैराग्राफ एक्स का, दूसरा पैराग्राफ वाई का। फिर थर्ड पॉइंट लिखिए, पहला पैराग्राफ एक्स का, दूसरा पैराग्राफ वाई का। This is the new method to write a difference between any question. Clear? तो डिफरेंस ऐसे लिखा जाता है। और जिनकी एग्जाम MCQ बेस्ड है उनके लिए तो MCQ सीरीज आएगी जब पूरा Motivation खत्म हो जाएगा। तो इस वीडियो में हमने डिफरेंस बिटवीन सिलेक्ट, आ, डिस्कस किया। आई होप सो बेटा ये वीडियो आपको समझ में आएगा। शॉर्ट वीडियो था, काफ़ी अच्छा। अगर आपने पहले दो पार्ट देखे तो ये बहुत इजीली आप समझ चुके होंगे। Thank you so much for watching. और अगर आपको ये पूरा सीरीज़ अच्छा लग रहा हो Motivation चैप्टर का, तो प्लीज़ एक काम करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और हो सके उतना लोगों के साथ वीडियो को शेयर करिएगा। Thank you so much.